Hello everyone, welcome back to Verma Education. And आज हम लोग ना बात करेंगे झारखंड में जीएनएम के कितने प्राइवेट कॉलेज है, ठीक है। तो सारे प्राइवेट कॉलेज की लिस्ट मैं यहाँ पर फाइनली निकाल लिया हूँ। एंड अगर आप जीएनएम करना चाहते हो, अगर आपकी रैंक पीछे है, ठीक है, एंड आपको काउंसलिंग करवाना पड़ेगा, उसके बाद ही आप कॉलेज में एडमिशन ले पाओगे, ठीक है। क्योंकि जीएनएम के जितने भी प्राइवेट कॉलेज है वहाँ पर 50% सीट जो होता है वो झारखंड कंबाइंड के काउंसलिंग के थ्रू होता है, और 50% सीट जो बचता है वो कॉलेज वाले खुद अपने अनुसार से एडमिशन करवाते हैं, ठीक है। तो जो कॉलेज अपने अनुसार से एडमिशन लेते हैं वो 50% सीट फुल हो चुकी होती है, बट जो 50% सीट बची रहती है वो झारखंड कंबाइंड के नर्सिंग काउंसलिंग के थ्रू होती है, ठीक है। तो अगर आपको काउंसलिंग करवाना है झारखंड के प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ के लिए भी ना, या फिर गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़ के लिए भी, तो आपको आ, ये जो नंबर आपको दिखाई दे रहा है उस नंबर पे आपको कॉल करना है। काउंसलिंग का नोटिस आने के बाद, झारखंड कंबाइंड का जीएनएम या फिर एएनएम का काउंसलिंग नोटिस आने के बाद आपको इस नंबर पे कॉल करना है काउंसलिंग पर्पस के लिए या फिर काउंसलिंग से रिलेटेड डाउट्स के लिए, ठीक है। ऑनलाइन काउंसलिंग हमारे थ्रू भी होती है। अभी हम लोग बात करते हैं कि झारखंड में कितने प्राइवेट कॉलेज है जहाँ पर जीएनएम की क्लासेस होती है, ठीक है। तो प्राइवेट कॉलेज यहाँ पर देख सकते हो इकहत्तर टोटल जो है इकहत्तर प्राइवेट कॉलेज हैं जहाँ पर जीएनएम का आ, ये होता है, ठीक है, मतलब कि जीएनएम की क्लासेस, ठीक है। तो पहला कॉलेज, अगर आप कॉलेज का बात करो तो बोकारो में यहाँ पर पहला दिख रहा है एजी कॉलेज ऑफ नर्सिंग, दूसरा हमारा है चतरा में जीरामनी नर्सिंग स्कूल एंड देवघर में शिवम स्कूल ऑफ नर्सिंग जहाँ पर सत्रह सीट है, ठीक है, झारखंड कंबाइंड के थ्रू। धनबाद नर्सिंग स्कूल जो कि धनबाद में है जहाँ पर अभी जीरो सीट है फिलहाल। के के स्कूल ऑफ नर्सिंग देवली में छप्पन सीट है। Kumar institute of health education Rajganj में अठारह सीट है। S N S institute of nursing science Bholi जो कि धनबाद में है बारह सीट है, ठीक है। तो ये लिस्ट, ये लिस्ट मैं बेसिकली टेलीग्राम पर भेज दूंगा। टेलीग्राम पर अगर आप अभी तक आप लोग ज्वाइन नहीं किए हो तो ज्वाइन कर लो। अगर मैं यहाँ पर पूरा का पूरा लिस्ट बताते जाऊँगा देन ये वीडियो बहुत लंबी चली जाएगी, तो आपसे रिक्वेस्ट दैट कि आप टेलीग्राम पर ज्वाइन हो जाओ। और अगर आपको BSc NURSING के प्राइवेट कॉलेज की लिस्ट चाहिए जो झारखंड कंबाइंड के काउंसलिंग से आपको एडमिशन लेती है, तो अगर आपको वो लिस्ट चाहिए तो एक बारी टेलीग्राम पे बताना, ठीक है। मैं वहाँ पर आपको आ, उसके भी डिटेल बताऊंगा, ठीक है। आज के इस वीडियो में इतना ही। जो भी डाउट है कमेंट सेक्शन में बताइएगा। Thank you for watching everyone, bye bye.